एक शेर सुना था बहुत पहले मैंने, कई साल पहले।
जी।
कौन कहता है पत्थर नहीं रोते, हमने चट्टानों से दरिया निकलते देखे हैं।
वाह।
तो जिन लोगों को हम पत्थर जैसे मानते हैं, खाकी वर्दी के लोग, बिल्कुल चट्टान की तरह दृढ़, क्राइम में, अनुशासन के लिए, हर परिस्थिति में शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए जो लोग डटे रहते हैं चट्टान की तरह, उनके मन में भी एक झरना फूटता है।
जी। जी।
आइए आज हम आपको दिखाते हैं दो, सुनाते भी हैं दिखाते भी हैं दो कविताएं। एक पुलिस मुख्यालय में शिखर पर बैठने वाले व्यक्ति की, ADG क्राइम है Rajasthan के बीएल सोनी। ADG क्राइम मतलब क्राइम की मॉनिटरिंग और सारा काम एडमिनिस्ट्रेशन देखने में शिखर पर बैठा व्यक्ति,
हायर लेवल पे। जी।
हाईएस्ट उनके बाद डीजी है
जी। जी।
बीएल सोनी। और एक कविता सुनवाएंगे Jaipur के ग्रामीण के डीवाईएसपी की, जो उन्हें Jaipur के दर्द को बयान करने के लिए लिखी है। दोनों कविताओं में संदेश यही है कि एक दिन फिर मुस्कुराएंगे हम। तो सबसे पहले बीएल सोनी।
बिल्कुल।
ये महामारी, अ, पूरे विश्व में जिस तरह से फैली है, तो लोगों में एक आशंका या एक अनचाहा भय, वो मैंने सब जगह जाकर के कुछ देखा, कुछ हमारे जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनके साथ कुछ घटनाएं हुई, तो उसका अनुभव देखते हुए कुछ हमारे मजदूर भाई वो जिस तरह से माइग्रेंट लेबरर्स जिस तरह से उनका, उम, जो परिस्थितियां बनी, उन सब की अनुभव को देखते हुए और एक प्रयास किया है। हर रात के बाद उजाला जरूर होता है, तो उसको देखते हुए मैंने उसको, अ, इस तरह से प्रयास करने की कोशिश की है कि कोरोना हारेगा और इंसानियत जीतेगी। इसका शीर्षक है, हम कोरोना को हराएंगे, मानवता को जिताएंगे, हम फिर से मुस्कुराएंगे। वायरस ये जुल्मी है, बड़ी दूर से आया है, इंसानी देह का दुश्मन बनकर इसने दुनिया को रुलाया है। हटता है ये साबुन से, सैनिटाइजर से डरता है, बार बार जब मलमल कर हाथों को हम धोएंगे, साफ सफाई और स्वच्छता बढ़ाएंगे, तभी हम इस कोरोना को हरा पाएंगे, हम फिर से मुस्कुराएंगे। घर में ही सबको रहना है, मानना बस यही कहना है। सोशल डिस्टेंस का मंत्र अपनों को समझाना है। हिंदू हो या मुस्लिम, चाहे सिख हो या ईसाई, हम सभी की है कोरोना से लड़ाई। भाईचारा जोड़ेंगे, संक्रमण की चैन को तोड़ेंगे, ले संकल्प हम मन से साथ निभाएंगे।
मानव के इस शत्रु कोरोना को हराएँगे, हम फिर से मुस्कुराएँगे। हो बाहर जाना अगर मजबूरी तो मास्क लगाना है बहुत ज़रूरी। जब जाएँ मंडी या दुकान, सोशल डिस्टेंस का रखे ध्यान। हैं फरिश्ते डॉक्टर, नर्स, पुलिस, सफ़ाई कर्मी, दिन रात सेवा करते हो सर्दी या गर्मी। हैं समाज के ये नायक, इन्हें ज़रूर सराहेंगे, हम फिर से मुस्कराएँगे। अपने हैं जो मजदूर भाई, बंद हुई इनकी कमाई। लॉकडाउन में बढ़ गई है इनकी कठिनाई, चाहिए मदद इनको अब अपनी भाई। हम इन अपनों के लिए मदद का हाथ बढ़ाएँगे, सम्मान और प्यार से इनको भी खिलाएँगे, हम फिर से मुस्कुराएँगे। लगता है इस बार सृष्टि ने ठाना है, नेचर ने। लगता है इस बार सृष्टि ने ठाना है, ऊंच नीच का भेद सभी के दिलों से मिटाना है। गलियों सड़कों को खाली रखकर प्राकृतिक संतुलन बनाना है। तो फिर हम अपना व्यवहार सुधारेंगे, जीव दया बढ़ाएँगे, पेड़ पहाड़ जल नदियों का व पशु पक्षियों को बचाएँगे, पर्यावरण को बचाएँगे। हम कोरोना को हराएँगे, हम फिर से मुस्कुराएँगे। होंगी फिर से आबाद बस्तियाँ, होंगे रोशन बाज़ार, मॉल, स्कूल और शहरों की गलियाँ। चहकेगी फिर से खेतों में चिड़ियाँ, महक उठेगी फिर गाँव की बगियाँ। अपनेपन का भाव लेकर सुख दुख तक का साथ निभाएँगे, दूर भगाकर इस दुश्मन को खुशियाँ और गम साथ मनाएँगे। हम मानवता को जिताएँगे, हम फिर से मुस्कुराएँगे।
बहुत खूब। खाकी का यह चेहरा बहुत कम देखने को मिलता होगा। डंडे के बल पे पुलिस अपने आप में स्थिति को नियंत्रण करने में जुटी आप देखते होंगे, लेकिन कविता के माध्यम से लोगों को जागृत करने का काम बीएल सोनी ने किया। एक अनूठी पहल इसे कह सकते हैं सर।
जी आ, संदेश भी है, बात भी कही है उन्होंने।
बिल्कुल
सरकारी मुलाजिम है और Rajasthan में पुलिस पर भी हमले हुए हैं कुछ जगह, और पुलिस को जिस दृढ़ता से निभाना पड़ रहा है उस वक्त पुलिस वाले भी इसी तरह निवेदन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने शिखर में बैठे हुए आदमी ने बिल्कुल जी हाँ जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ अच्छी बात है।
जी बिल्कुल, उनकी भी बात इन्होंने साथ में रखी है, उनकी भी बात रखी है, कोरोना योद्धाओं को भी इन्होंने शामिल किया है।
और शिखर में बैठा हुआ आदमी इस तरह संदेश देता है तो उसका असर भी ज़्यादा होता है।